Hello students, आज की वीडियो में हम लोग कुलाम स्लो के बारे में जानेंगे, तो चलिए सुरू करते हैं तो कुलाम स्लो के मदस से हम लोग दो चार्ज बॉडीज के बीच में लगने वाले फोर्सेस को कैलकुलेट कर सकते हैं कुलाम स्लो का स्टेटमेंट है, according to कुलाम स्लो, the force between any two charge bodies is directly proportional to product of their magnitude of charges and inversely proportional to the square of distance between them तो आईए पहले इस स्टेटमेंट का मतलब समाझते हैं सपोस कर लिजे हमारे पास दो चार्ज बॉडी हैं ये एक charge body है A और एक और charge body है B सपोस कर लेते हैं इस body के पास charge है Q1 इस body के पास charge है Q2 और इन दोनों के जो बीच का distance है वो मान लेते हैं R है दोनों के बीच का distance क्या मान लेते हैं? R है तो कुलाम स्लो ने कहा कि इन दोनों bodies के बीच में जो force लगेगा वो directly proportional होगा product of their magnitude of charges directly proportional मतलब होता है कि आप इस वाले quantity को बढ़ाएंगे तो ये वाली quantity भी बढ़ जाएगी अगर आप इस वाले quantity को घटाएंगे तो ये वाले भी quantity घट जाएगी और ये सोचने में बहुत ही obvious है सोचिए अगर इन दोनों bodies पे आपने charge बढ़ा दिया charge क्या किया? बढ़ा दिया अगर इन दोनों bodies पे charge बढ़ जाएगा तो इन दोनों के बीच में लगने वाला force भी तो बढ़ जाएगा तो वही बात है इसलिए कुलामसलो ने कहा कि जो force होगा इन दोनों bodies के बीच में वो directly proportional होगा product of their magnitude of charges के यानि दोनों का जो charge होगा उसका product कर लीजे तो उसके proportional होगा force मतलब जैसे जैसे इन दोनों bodies पे आप charge बढ़ाएगे force बढ़ता चला जाएगा और जैसे जैसे इन दोनों bodies पे charge घटाएगे force घटता चला जाएगा यानि ये बढ़ेगा तो ये बढ़ेगा ये घटेगा तो ये भी घटेगा तो ये भी घटेगा साथ में कुलामसलो ने एक और बात कही कुलामसलो ने कहा कि जो force होगा वो inversely यानि उल्टा inversely proportional होगा square of distance between them यानि इन दोनों के बीच का distance का square कर दीजे उसके inversely proportional होगा inversely proportional मतलब होता है अगर आप इस r को बढ़ाएंगे तो force घट जाएगा अगर आप r को घटाएंगे तो force बढ़ जाएगा inversely मतलब होता है उल्टा behave करना अगर आप distance यानि r को बढ़ाएंगे तो force घट जाएगा अगर आप distance को घटाएंगे कम करेंगे तो force बढ़ जाएगा ये भी सोचने में बहुत ही obvious सा है सोची आप अगर इन दोनों charge bodies को बहुत pass लादेंगे तो इन दोनों के बीच में जो लगने वाला force है वो बढ़ जाएगा तो आपने जब pass लाया तो इस r की value तो घट गई होगी न distance दोनों का कम हो गया होगा जब इन दोनों charge bodies को pass लाएंगे तो distance तो घट जाएगा लेकिन distance घटाने पर force बढ़ जाएगा Suppose करिए दो चुम्बक हैं आपके पास दोनों का आप pass लाते हैं तो force बहुत जादे लगता है यानि आप जब distance कम करते हैं तो force बढ़ जाता है Suppose करिए आपने इन दोनों charge bodies को बहुत दूर दूर रख दिया तो force जो होगा इन दोनों की बीच में वो बहुत कम लगेगा अगर आपने इन दोनों charge bodies को बहुत दूर दूर रख दिया तो इन दोनों की बीच में force क्या लगेगा कम लगेगा लेकिन जब आपने इन दोनों charge bodies को दूर दूर रख खा तो distance तो बढ़ गया ना तो distance बढ़ाने पर force कम हो गया और distance घटाने पर force बढ़ गया उल्टा हो रहा है तो कुलाम सुलों ने यही बात कही यह force जो है वो inversely proportional होगा square of distance between them ठीक है? यानि दोनों charges के बीच का distance का square कर दीजे उसके inversely proportional होगा यानि आप distance बढ़ाएंगे तो force घट जाएगा distance घटाएंगे तो force बढ़ जाएगा ठीक है? अब दोनों को combine कर दें तो हम लिख सकते हैं जो force है वो directly proportional होगा q1, q2 by r square दोनों को combine करने के बाद और इस proportionality को जब हम लोग हटाते हैं तो एक constant आता है k k q1, q2 by r square force की value क्या आती है? k q1, q2 by r square ठीक है? k क्या है? constant है ये जो k है ना इसकी value depend करती है आपने इन दोनों charges को किस medium में रखा है सपोस करिए आपने अगर इन दोनों charges को air में रखा तो k की value कुछ और होगी अगर आपने इन दोनों charges को पानी में रख दिया तो k की value कुछ और होगी तो जब अगर आप medium बदलेंगे तो force भी बदलेगा ये बात ध्यान दीजेगा तो सपोस करिए आपने दो charge bodies एक बार air में लिये हैं और दोनों के बीच में force calculate किया आपका आया 10 newton तो अगर आप उन्हीं दोनों charge bodies को पानी मिलेके जाएंगे और तब force calculate करेंगे तो 10 newton नहीं आएगा अलग आएगा अगर आपको जानना है कि क्या आएगा तो आप comment box में बताईएगा मैं उस पर भी video बना दूँँगा ठीक है? तो ध्यान दीजे पहले force जो है वो directly proportional था q1 q2 के force जो था वो inversely proportional था square of distance between them के दोनों को मैंने combine किया तो force जो है वो proportional मिला q1 q2 by r square के ये जो मैं proportionality अगर हटा दूँँ तो मैरे पास एक constant आता है k तो force जो है equal हो जाता है k q1 by q2 r square इस k की जो value होती है वो होती है 9 into 10 to the power 9 actually ये जो k है वो equal होता है 1 by 4 pi epsilon not इस epsilon not को कहते हैं हम लोग permittivity permittivity of free space ठीक है comment box में आप लोग बताइएगा इस epsilon not की value क्या होती है in vacuum ठीक है वैसे भी ये vacuum के लिए होता है ऐसे लिए epsilon not लिखा होता है मतलब अगर आप medium बदलेंगे तो इस epsilon not के जगह कुछ और जी जा जाएंगे ठीक है उसे हम लोग किसी दूसरे वीडियो में discuss करेंगे यानि actually जो force है वो equal हो जाएगा के जगह मैं चाहूँ तो 1 by 4 by epsilon not लिख सकता हूँ q1, q2 by r square ठीक है तो इस formula के मदद से हम लोग किसी भी दो charge bodies की बीच में जो लगने वाला force है उसे हम लोग calculate कर सकते हैं इस formula के मदद से ठीक है यह जो formula है यह बस हमें magnitude बता के जाएगा force का यही है Columns Law Columns Law क्या कहता है जो force है दो charge bodies के बीच में वो proportional होता है product of their magnitude of charges और inversely proportional होता है square of distance between them के ठीक है और force का formula क्या हो जाता है 1 by 4 by epsilon not q1, q2 by r square ध्यान दीजेगा जब आप इन दोनों charge bodies पे charge को बढ़ाएंगे तो force बढ़ जाएगा क्योंकि directly proportional है अगर इन दोनों bodies के gap को कम करेंगे तो भी force बढ़ जाएगा ठीक है यही key points है तो आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आप Columns Law के formula का vector form देखना चाहते हैं तो मुझे comment करके जरूत बताईएगा मैं अस तो भी वीडियो बना दूँगा तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगरे वीडियो में तब तक के लिए good bye